हमने उनको कहा कि इप्तदा से ही जो बात हम कहते आ रहे हैं कि यह जो रियार्गनिजेशन एक्ट हुआ 2019 में यह हमारी नजर में अनकॉंस्टूशनल है हम सुप्रीम कोर्ट में गए हैं इस केज को लेके सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक कमिशन को रुकना चाहिए था ताकि यह जो है उसके बाद जो आउटकम होगां उसका उसके बाद इनको एक रस करनी चाहिए दीजिए लेकिन वह कहने के बावजूद हमने इनको कहा कि यहां रियास्त में जो है इंस्टूशन सपर एथ बे बारियत हैं हमको एदभार नहीं रहा है तो कमिशन को किसी भी अगर यह तब भी आगे चाहेंगे करें कि यहां वैसे भी जो है इन्सूशन से और दिली के इन्सूशन से खासकर पूरा अब तक बहार नहीं रहा है और आज की अगर आज की करते हैं पिर जब दोज़ार चुप्र इसके पाद पूरे मुल्क में अग्जरसाइज होगी इनको दुबारा करती पड़ेगी तक बहतर यह रहता कि यह रुकें लेकिन इन्हों ने अपना मन बनाया जो आज में को लगा इन्से इसरार किया कि शफावत से करें ताकि इन इदारों पे जो है इतबार बहार लेंगे अभी इडी ने उनको समझ बेजा उनकी मा को पीडी पी अपना जवाब खुद देगी उसके में अरे में पूलेंगे नहीं को कैसे होगा हमने आपको रिदिन भी दिया इस पे सारी डिटेल है